सवाल है कन्हैया कुमार से, खुश तो बहुत होगे तुम, जो वकील तुम्हें सड़क पर लतियाते थे, जो जनता तुम्हें फ्लाइट में जुतियाते थे, आज वो तुम पर बनी फिल्म देखेंगे, खुश तो बहुत होगे तुम। हाँ तो दोस्तों, टीजर रिलीज हुआ है एक ऐसे विषय पर बनी फिल्म का जिस मुद्दे पर फिल्म मेकर्स बात करने से भी बचते हैं, और इसी टीजर पर हमारी आज की चर्चा रहेगी। फिल्म का नाम है JNU. विश्व में किसी भी देश के विकास के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज होती है वो है शिक्षा, और इसके लिए आवश्यक होते हैं अच्छे से अच्छे शिक्षण संस्थान। लेकिन क्या हो जब शिक्षा के नाम पर शिक्षण संस्थान में पॉलिटिक्स शुरू हो जाए? क्या हो जब 35 साल 38 साल के अंकल शिक्षा प्राप्ति करने के नाम पर उस सरकारी शिक्षण संस्थान की रोटियां तोड़ते हुए देश के टुकड़े करने की योजनाएं बना रहे हों? क्या हो जब उन शिक्षण संस्थाओं में जवानों की शहादत पर जश्न मनाया जाता हो, या फिर इन शिक्षण संस्थाओं का कोई दूसरा पहलू भी है जो अभी तक पर्दे के पीछे है। ऐसा ही एक शिक्षा का मंदिर है JNU, जिस पर इस फिल्म का निर्माण हुआ है और फिलहाल जिसका टीजर रिलीज हुआ है। ये फिल्म अट्रैक्शन का केंद्र इसलिए भी है कि यहाँ कुछ ऐसे दमदार एक्टर्स का जमावड़ा है जिनकी एक्टिंग का लोहा दुनिया मानती है, वो चाहे रवि किशन हो, विजय राज हो या पीयूष मिश्रा। इसके अलावा Rashmi Desai के फैंस भी उन्हें इस फिल्म में देखने के लिए बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। लगभग एक मिनट सोलह सेकंड के इस टीजर में JNU से जुड़े कुछ ज्वलंत मुद्दों पर रोशनी डाली गई है। शुरुआती दृश्य में पिछले कुछ वर्षों में जो घटनाएं JNU में घटी थी उनके रियल फुटेजेस का यूज किया गया है। रियल फुटेजेस का प्रयोग ये सुनिश्चित करती है कि फिल्म को रियलिस्टिक रखने की कोशिश की गई है। इनमें भारत तेरे टुकड़े होंगे जैसे देश विरोधी नारों वाली फुटेजेस को भी शामिल किया गया है। ये एक ऐसा विषय है जिस पर हर कोई फिल्म बनाने की हिम्मत रखता हो ये जरूरी नहीं है। ऐसे में फिल्म मेकर्स की ये पहल प्रशंसनीय है, अनलेस की जो देखने के लिए पब्लिक आ रही है ठीक उसके विपरीत फिल्म में ना दिखा दिया गया हो। ऑफकोर्स एबीवीपी के छात्रों का भगवा कपड़े पहने गुंडे की तरह नारे लगाता दिखाना थोड़ा ऑड है, बट फिल्म मेकर्स की हर चीज को दिखाने की अपनी एक सोच होती है, उनका अपना एक प्रेजेंटेशन का स्टाइल होता है। वहीं कुछ एक सीन्स में बेस्ट क्वालिटी का अभाव भी दिखता है, बट ये JNU का मुद्दा ही ऐसा है कि इसके बारे में जानने के लिए लोग फिल्म की ओर आकर्षित तो होंगे ही। पीयूष मिश्रा कमाल के एक्टर हैं और बहुत सोच समझकर फिल्मों का वो चयन भी करते हैं। अगर वो फिल्म का हिस्सा है तो I am sure कि फिल्म की क्वालिटी में भले थोड़ा कॉम्प्रोमाइज हो, लेकिन मुद्दे के साथ कॉम्प्रोमाइज नहीं हुआ होगा। इसी प्रकार से रवि किशन टीजर में पुलिस इंस्पेक्टर की भूमिका में दिख रहे हैं, जो उन बेबस पुलिस वालों को प्रेजेंट कर रहे हैं जो JNU में घुसने के लिए तत्पर तो थे लेकिन साथ में असहाय भी थे। वहीं विजयराज भी उनके साथ खड़े दिखते हैं, तो ये कंफर्म है कि एक्टर्स तो अच्छे हैं ही। पिछले कुछ वर्षों में JNU में घटित कुछ खास मुद्दे थे, वो चाहे टुकड़े वाले नारे हों या JNU के अंदर दो गुटों के बीच झड़प या यहाँ के छात्रों की पॉलिटिक्स में entry and maybe Deepika Padukone वाला पार्ट भी फिल्म का हिस्सा हो। तो उम्मीदें तो रहेंगी इस फिल्म से, और जो टीजर में दिखा है अंततः फिल्म में भी वही हो। कई बार आम का इमली भी हो जाता है, तो वेट कीजिए फिल्म के रिलीज होने का। Have a nice day.